राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव। उम्मीद करता हूँ सभी लोग स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे। <laughs> आयुर्वेद और प्रकृति विज्ञान के साथ पूरी तरीके से आ, अपने जीवन में उनको शामिल कर रहे होंगे। आज हम आपको एक बहुत ही अद्भुत चिकित्सा विज्ञान के बारे में बताने वाले हैं और ये बहुत ही प्रभावकारी चिकित्सा रही है और ये पूरी तरीके से मुफ्त है, जिसमें किसी भी तरीके का कोई पैसा नहीं लगना है, कोई एडिशनल प्रयास नहीं करना, बस थोड़ा सा ध्यान देना है हमको। रंगों की चिकित्सा हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। है क्या? मुख्यतः जो मुख्य रंग है वो पांच ही प्रकार के रंग हैं प्रकृति में, जैसे सफ़ेद है, काला है और लाल है और पीला है और आसमानी है। यही पांच कलर हैं जो बेसिक कलर हैं और इन्हीं से मिल कर के सारे कलर जो है निर्मित होते हैं। सूर्य की सप्त किरणों में सात रंग हैं जिनको जो आसानी से हम लोग याद कर लेते हैं, विबग्योर करके याद कर लेते हैं, V I B G Y O R करके, तो अलग-अलग कलर इससे डिनोट हो जाते हैं सातों कलर। तो बहुत डिटेलिंग में जाएंगे तो समय ज़्यादा लगेगा। हम आपको जो बता रहे हैं कि मुख्यतः जो कलर हैं ये हमारे जीवन में, हमारे नाड़ी चक्रों पे, हमारे स्वास्थ्य पे, हमारी सोच पे, सब कुछ पे बदलाव डालते हैं। और प्रकृति वो मास्टर है जिसने वो सारी चीज़ों को निर्मित किया हुआ है। हमारी अंतःस्रावी ग्रंथियों के जितने भी अंतःस्राव हैं और जितनी भी उनकी हिष्टता पुष्टता से लेकर के उनके रिपेयरमेंट, मेटाबॉलिज्म, इम्यून सिस्टम, सब पे रंगों का बहुत गहरा असर पड़ता है। अब हम आपको एक श्रृंखला चला रहे हैं जिसमें हम अलग-अलग रंग और उससे उससे होने वाली बीमारी और कैसे उसको नियंत्रित किया जाए बहुत आसान तरीके से, वो हम आपको बताएंगे। तो आज मैं हरे रंग को जो है आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ कि हरा रंग कैसे हमें गंभीर बीमारियों से मुक्ति दिला सकता है। जो हरा रंग है, अगर उसकी कमी, मतलब हरे रंग की शरीर में कमी होती जाए तो होगा क्या कि जो वायु विकार हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, जो हमारी मांसपेशियां हैं वो कमज़ोर होने लगेंगी। क्या होगा? त्वचा की बीमारियां बढ़ने लगेंगी, पित्त की बीमारियां बढ़ने लगेंगी, मानसिक विकार बढ़ने लगेंगे। त्वचा में चाहे सोराइसिस हो, चाहे एक्जिमा हो, चाहे चियोसिस हो, चाहे सफ़ेद दाग हो जाए, चाहे गैंग्रीन हो जाए, चाहे खुजली हो, चाहे दाद हो, किसी भी तरीके की बीमारी हो, त्वचा की बीमारियां बढ़ने लगेंगी। तो हमको करना क्या है, अब करें क्या हम? तो हमें हरे रंग का उपयोग करना है। हरे रंग का उपयोग क्या? हरी साग सब्जियां खाएं, उसके माध्यम से हरे रंग का शरीर के अंदर प्रवेश होगा। सूर्य जब निकलते हैं, जब सूर्य उदय होता है तब से लेकर के 45 मिनट के भीतर सूर्य की किरणों में मेडिसिनल पावर बहुत ज़्यादा तेज होती है। सूर्य में सातों की सातों किरणें हैं और बहुत बैलेंस रूप में। सूर्य के समक्ष जब हम प्रस्तुत होते हैं, जब सूर्य उदय हो रहे हैं उससे 45 मिनट के भीतर, तो जो रंग की अधिकता हमारे शरीर में होती है वो शरीर, वो सूर्य खुद ही उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और जिस रंग की कमी है वो रंग अपने आप ही हमें सहज रूप से मिल जाते हैं। तो अगर सूर्य निकलने के 45 मिनट के भीतर हम सूर्य के समक्ष जा कर के चाहे उनकी विनती करें या उन्हीं के समक्ष खड़े रहें और उस सूर्य प्रकाश को अपने अंदर ग्रहण करें, तो वो बीमारियाँ सारी संतुलित होने लगती हैं। अब हरे रंग में अगर हम सूर्य प्रकाश के समक्ष नहीं पहुँच पाए, सूर्योदय के समय नहीं उठ पाए, तो क्या करें? तो हमें करना ये है कि जो चीज़ें हरी हैं, जैसे वस्त्र हैं हरे हैं, भोजन है हरा है, घर में जो हमने बल्ब लगा रखे हैं उसमें कुछ बल्ब ऐसे लगाएँ जो हरे रंग के हों, मतलब हरे रंग का चारों तरफ का जो वातावरण है वो हमारे आसपास अगर उपलब्ध हो रहा है तो उससे हमारी त्वचा की बीमारी, चाहे वो किसी भी प्रकार की, जैसा अभी हमने बताया कि आपको चाहे चियोसिस हो, गैंग्रीन हो, एक्जिमा हो, सोराइसिस हो, या पित्ती निकल आए, या किसी तरीके की और सफ़ेद दाग की बीमारी हो, कुछ भी हो, दांत खाद खुजली, कैसी बीमारियाँ हो, ठीक होने लगेंगी। दूसरा, जिसको बहुत चिड़चिड़ाहट हो, घबराहट हो, नींद ना आता हो, बेचैनी हो, मानसिक बीमारियाँ हो, भूलने की बीमारियाँ हो, बहुत ज़्यादा पित्त की बीमारियाँ हों, वायु संबंधी बीमारी जैसे बीपी बहुत बढ़ता हो, मधुमेह की बीमारी हो, गठिया की बीमारी हो, जिसको इस प्रकार की समस्याएँ हैं, जिसकी मांसपेशियाँ बहुत कमज़ोर हो, शरीर में शरीर जोर ना ले पाता हो, हम्म, शरीर एकदम डल सा लगता हो, अगर इस तरीके से बीमारियाँ हैं। और मैं आपको एक बहुत चमत्कारिक उपयोग बता रहा हूँ, चूँकि हम लोग हेलमेट लगाते हैं, कभी सजग नहीं होते, कोई भी कार्य करते समय हम ये सजग नहीं होते कि उसका प्रभाव क्या हमारे ऊपर पड़ रहा है, अंधा अनुसरण करते चले आते हैं, सामने वाला कर रहा है हम करते चले जाएंगे, उसके महत्व को नहीं समझते, उसके प्रभाव को नहीं समझते हैं। हेलमेट लगाते हैं, प्रायः हेलमेट के अंदर के जो कपड़े होते हैं वो काले कलर के होते हैं, वो हमें मानसिक बीमारियों का द्योतक बनाते हैं, मानसिक बीमारियां लेकर के आते हैं। हमारे जो नर्वाइन सिस्टम है, जो हमारे ब्रेन में नर्वस सिस्टम है, नर्वाइन सिस्टम है, न्यूरोलॉजिकल फंक्शन है, उसको डिस्टर्ब करते हैं, उसको तनाव में ले आते हैं, एक्सीडेंट के चांस बढ़ जाते हैं, मानसिक अशांति रहती है। हमको हेलमेट के अंदर के जो कपड़े हैं उसको हरे कलर में परिवर्तित कर देना चाहिए। तो हरे रंग का अगर हेलमेट के अंदर जो फोम वगैरह लगने के बाद हम जो उसके अंदर कपड़ा या कुछ इस तरीके की चीज़ें लगा के रखें, तो जब हम गाड़ी ड्राइव करेंगे तो हमारी अब बुद्धि, मन, चित्त एकदम शांत होगा, ब्रेन एकदम सही कार्य कर रहा होगा, उसमें कोई दर्द नहीं होगा, कोई तनाव नहीं होगा, बेहतरीन तरीके से आंखें देख सकती हैं, क्योंकि वो उसी रंग से पोषित होते हैं।
तो हरे रंग का उपयोग करें और जैसे हरे रंग की बोतल ले लें, और अगर नहीं मिल रही तो ट्रांसपेरेंट बोतल ले लें कोई सफ़ेद कलर की, और उसमें हरे रंग की पॉलीथीन लगा दें, उसमें पानी भर करके रखें सुबह सूर्य निकलने के बाद और शाम को सूर्य के अस्त होने के पहले इस पानी को हटा दें। तत्काल ना उपयोग करें, कुछ दिन रखें, सामान्य हो जाए और उस पानी का आप उपयोग करेंगे तो चमत्कारिक परिणाम आप पे दिखाएगा। उस पानी को लगाएं, उससे नहाएं, उसको पिएं। तो इस प्रकार से हरा रंग हमें जीवन प्रदान कर सकता है। आप इसी प्रकार से हर्बल चीज़ों पे, नेचर में, नेचर ही विकृति को दूर कर सकता है, प्रकृति ही विकृति को दूर करेगा। तो इस प्रकार से हम प्रकृति के प्रति अनुग्रहित रहें और उनकी इस कृपा को अपने अंदर आत्मसात करें, स्वस्थ रहें, बेहतर रहें, मस्त रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन जानकारियों को शेयर करें ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है इन चीज़ों से अवगत हो पाएँ। जय सिया राम, वंदे मातरम।